Hello friends, welcome to Inside Review Explanation. Today we are going to explain a Netflix documentary The Elephant Whisperers. ये documentary बहुत ही खास है क्योंकि इसे ऑस्कर में बेस्ट documentary शॉर्ट फिल्म में नॉमिनेट किया गया है। ये शॉर्ट फिल्म साउथ इंडिया के दो कपल्स द्वारा शिशु हाथियों की देखभाल पर आधारित है, जो उन छोटे हाथियों को अपने बेटों की तरह पालते हैं और पशु और मानवता के बीच एक गहरा संबंध स्थापित करते हैं। इनकी सच्ची कहानी हमें जीव प्रेम के लिए और भी ज़्यादा उत्सुक कर देती है। तो इस एक्सप्लेनेशन को आखिर तक ज़रूर देखें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लें। Documentary की शुरुआत में हमें बताया जाता है कि तमिलनाडु और कर्नाटक के बॉर्डर पर मुदुमलाई सेंचुरी है और वहाँ पर प्रकाडू एलिफेंट कैंप, जो एशिया का सबसे पुराना एलिफेंट कैंप है, जिसकी स्थापना 140 साल पहले से हुई है और वो जगह हाथियों के रहने के लिए सबसे बड़ा सन्निहित जंगली स्थान है। साउथ इंडिया में कार्टून आइकन समाज के लोग रहते हैं, जिनका मतलब होता है जंगल के राजा। उन्हीं में से एक है बमन, जो पुजारी और महावत दोनों हैं। उनके पूर्वज शुरू से ही जंगली जानवरों के साथ रहते आए हैं, इसलिए उन्हें जीवों से बहुत ज़्यादा लगाव है। बमन और बेली दोनों साथ में रहते हैं। उनके पास वन विभाग से फ़ोन आता है, उन्हें एक हाथी का बच्चा देखभाल के लिए सौंपा जाता है, जिसका नाम रघु है। रघु की हालत बहुत नाजुक होती है। उसकी पूंछ को कुत्तों ने काट लिया होता है और उसके घाव पर कीड़े पड़ चुके होते हैं। रघु की माँ की मौत बिजली के झटकों से हुई। अकाल की वजह से खाना पीना न मिलने के कारण रघु अपने झुंड से भटक गया। उसे झुंड से मिलाने की कोशिश की गई, लेकिन कोई सफलता नहीं मिली। अब बमन और बेली को रघु की देखभाल की जिम्मेदारी दी जाती है। उस वक्त रघु का बच पाना बहुत मुश्किल था, लेकिन बमन और बेली ने बहुत मेहनत और देखभाल से रघु को बचा लिया। उन्हें उसकी देखभाल करते हुए तीन साल बीत गए। अब रघु बड़ा हो चुका है, वो उनके परिवार का हिस्सा बन चुका है। बमन के पिता और दादा सदियों से हाथियों की देखभाल करते आए थे। अब बमन रघु के गले में घंटी बांध देता है, क्योंकि अगर वो कहीं भटक जाए तो उसे आसानी से ढूंढा जा सके, क्योंकि वो खुद की देखभाल नहीं कर सकते। रघु का दोस्त भी होता है कृष्णा। कृष्णा उसे चारा खाना सिखाता है, क्योंकि हाथी अपने जैसे को ही देखकर सीख सकते हैं। बमन रघु को नहलाते हैं, वो रघु से बहुत प्यार करते हैं। बेली भी रघु की अच्छे से देखभाल करती है। उसे देखकर वो अपनी सारी परेशानियां भूल जाती है। बेली के पहले पति को बाघ ने मार डाला। वो कबीले की औरत थी और कार्टून आइकन होने के कारण उन्हें हाथियों की जिम्मेदारी सौंपी गई। वो भारत की पहली लेडी बनी जो हाथियों की देखभाल कर रही थी। उनके लिए रघु का मिलना भगवान की देन जैसा था। वो उसकी माँ बन चुकी थी। रघु बोल नहीं सकता। अभी कुछ समय पहले बेली की बेटी की मौत हुई थी। ये दर्द उनके लिए बहुत बड़ा था। रघु ने अपनी सूंड से उनके आंसू पूछे। उसकी इस हरकत ने बेली की सारी परेशानियां दूर कर दी। बमन कहते हैं कि हाथियों की देखभाल बहुत जिम्मेदारी वाला काम होता है। वो बहुत बुद्धिमान और भावुक प्राणी होते हैं, लेकिन कभी-कभी खतरनाक हो सकते हैं। बमन का परिवार जंगल से ही खाना लेता है और उसकी सुरक्षा भी करता है। वो उतना ही लेते हैं जितना उनकी ज़रूरत हो। वो लोग हाथियों से नहीं डरते हैं, बल्कि उनके साथ रहते हैं।
रघु को जौ के लड्डू बहुत पसंद थे, उसे नारियल और गुड़ भी बहुत पसंद था। अब बारिश शुरू हो चुकी थी। बारिश के होने से चारा और उग जाएगा, जिससे हाथियों को भरपेट खाना मिलेगा। रघु को सोने से पहले स्टोर से दूध पिलाया जाता है। अब विशेष पूजा का दिन आता है। हाथियों को तैयार किया जाता है, उन्हें माला पहनाई जाती है और गणपति से आशीर्वाद दिलाया जाता है। सभी हाथी गणपति को नमस्कार करते हैं। बमन कहता है कि उनके लिए हाथियों की सेवा करना भगवान की सेवा करना जैसा है और हम रघु के बिना कुछ भी नहीं है। अब हरियाली जा चुकी थी, मौसम बदल रहा था। चिलचिलाती धूप ने सब कुछ बदल दिया था। जंगली हाथी धूप में खाने पीने के लिए भटक रहे थे, जिनमें कईयों की मृत्यु हो चुकी थी। तभी उनमें एक छोटी हाथी की बच्ची अपने जीने की राह देख रही होती है। वन विभाग वाले बमन और बेली को इसकी ज़िम्मेदारी सौंपते हैं। इस बच्ची का नाम अम्मू होता है। बमन और बेली अम्मू को अपने साथ ले जाते हैं। अब अम्मू और रघु दोनों साथ में रहते हैं, साथ में खेलते हैं। उनके परिवार में एक सदस्य और बढ़ चुका था। अब बमन और बेली के साथ में रहने के कारण उनकी नज़दीकियाँ बहुत पास हो गई थी, इसलिए दोनों शादी की तैयारियाँ करते हैं। घर को सजाया जाता है, दोनों नए कपड़े पहनते हैं और रघु और अम्मू को भी तैयार किया जाता है। अब बमन और बेली दोनों एक दूसरे को वरमाला पहनाते हैं। इसके बाद वो अपने हाथियों के साथ घर आ जाते हैं। बेली की एक पोती होती है जिसका नाम संजना है। वो भी हाथियों से बहुत प्यार करती है और उनकी देखभाल करने में अपनी दादी की मदद करती है। हाथियों को बहुत प्यार और स्नेह की ज़रूरत होती है। उन्हें दूध देना, नहलाना, उनके कमरे की सफ़ाई करना, यह सब उनकी देखभाल जैसा है। अब उनकी शादी के कुछ दिन बाद उन्हें पता लगता है कि वन विभाग वाले रघु को किसी और देखभालकर्ता को सौंप देने वाले हैं, क्योंकि अब वो काफ़ी बड़ा हो चुका है। बमन और बेली इसके लिए चिंतित होते हैं। वो चाहते हैं कि रघु उन्हीं के साथ रहे। उन्होंने रघु के साथ अनमोल पल बिताए हैं। रघु के जाने से उनका दर्द छलक उठता है। अम्मू भी रघु के जाने से विचलित थी। उसने कई दिनों से दूध नहीं लिया। बमन और बेली भी कई दिनों तक ठीक से खाना नहीं खा पाए। रघु ने उन्हें जीने का रास्ता दिया था। बेली को गाँव में हाथियों की माँ के रूप में जाना जाता है, जिसका उन्हें बहुत गर्व है। अब जब भी कभी बमन रघु को देखता है और उसके बुलाने पर रघु उनके पास दौड़ा चला आता है। बमन और बेली चाहते हैं कि आजकल की युवा पीढ़ी भी हाथियों की देखभाल सीखें और उन्हें प्यार करें। बमन और बेली दोनों पहले ऐसे जोड़ीदार थे जिन्होंने सफलतापूर्वक दो अनाथ हाथियों को पाला। अब अम्मू और रघु दोनों बड़े हो चुके हैं और आराम से अपने जीवन का आनंद ले रहे हैं और इसी तरह ये documentary यहीं खत्म हो जाती है।